Clemmensen Reduction, यदि हमसे कहा जाए what is Clemmensen Reduction, तो aldehyde हो या ketone in the presence of Z N H G conc H C L converted into alkane, यानी aldehyde हो या कीटोन हो जेड एन एच जी और कॉन्क एच सी एल के प्रेजेंस में किसमें बदल जाता है बच्चों? अल्केन में। इस रिएक्शन को ही हम किस नाम से जानेंगे? Clemmensen Reduction. चलिए देखिए, नाम पता है इसका, acetaldehyde. Z N H G conc H C L use करेंगे तो बन जाएगा बच्चों इथेन। मत सोचिए जो कैसे बन जाता है, सिर्फ टेक्निक सीखिए। ये जो सीओ पार्ट है ये इसके प्रेजेंस में बदल जाता है सी एच टू में, यानी यदि इस रिएक्शन को हम देखें तो सी एच थ्री और सी ओ पार्ट। अब मान लिया जाए, सपोज कीजिए आप कोई गलत काम कर रहे हैं और यदि पापा आ जाए, मम्मी आ जाए, तो वहाँ से आप भाग जाते हैं कि नहीं भाग जाते हैं? मान लिया जाए पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, गेम खेल रहे हैं, मूवी देख रहे हैं, और जैसे ही मम्मी पापा आते हैं तो मोबाइल को स्विच ऑफ कर देते हैं कि नहीं, कुछ और देखने लगते हैं कि नहीं, यानी मन में डर सा हो जाता है। उसी तरह से ऑर्गेनिक को समझिए, यानी जेड एन एच जी और कॉन्क एच सी एल के प्रेजेंस में ये सी ओ पार्ट किसमें कन्वर्ट हो जाता है बच्चों? सी एच टू में। यदि हम अब सी एच टू में कन्वर्ट कर दिए तो एक एच तो है, अब ये दोनों एच मिला करके हम सी एच थ्री लिख दिए, और इसको किस नाम से जानिएगा? तो इथेन के नाम से जाना जाता है। अब क्या बना लीजिएगा, तो सबसे पहले तो सब लोग बता दीजिए इसका क्या नाम है। इसका नाम है acetone. अब इसको जैसे ही हम कन्वर्ट करेंगे तो C H three C H two C H three, इसका नाम क्या हो गया? प्रोपेन। ठीक, अब ये साइक्लोहेक्सेनोन है, इसको क्या बोलेंगे हम लोग बच्चों? साइक्लोहेक्सेनोन। अब फिर ये पार्ट बदल जाएगा किसमें? सी एच टू में। तो इस तरह से ये बन गया साइक्लोहेक्सेन। क्लियर है? तो यदि हम लोगों से ये एक लॉन्ग टाइप का क्वेश्चन हो गया, यदि हम लोगों से कहा जाए what is Clemmensen reduction, तो मेन बात क्या है बच्चों, जो आपको Z N H G conc H C L और दूसरा पॉइंट क्या है, अल्केन। फिर आपको एक कॉन्सेप्चुअल बात जो सिखाए, जो ये क्या सिखाए, जो सी ओ किसमें बदल जाता है, सी एच टू में। मत सोचिए जो क्यों कैसे बदल जाता है, सिर्फ हम समझेंगे जहां कहीं भी रहेगा मतलब सी ओ आ, इतना रहेगा, हाँ लेकिन ध्यान रहे किसमें, aldehyde और कीटोन में, तो ये देखते ही बदल जाएगा सी एच टू में। ठीक है, चलिए अब हम बात करेंगे, एक बच्चे कमेंट किए हुआ था जो सर जी आइडियल और नॉन आइडियल सॉल्यूशन ये बता दीजिए, फिर आपको हम बताएंगे रिवर्स, अ, ऑस्मोसिस, ये भी आप लोगों का क्वेश्चन है। इसी तरह से जो भी क्वेश्चन जहां कहीं भी मन में कंफ्यूजन हो, जो समझ में न आ रहा हो आपको, क्योंकि अब तो समय बहुत कम है, तो जो भी समझ में न आ रहा हो आप कमेंट करेंगे, हम प्रयास करेंगे, वादा नहीं करते हैं, प्रयास करेंगे आपके प्रॉब्लम को सॉल्यूशन दें।